ठीक है, ये डिस्कशन करेंगे, लेकिन ये करने के पहले ना कल एक बहुत ही बढ़िया डाउट आया है, आयुष का डाउट आया था, वो मैं बताता हूँ, आपके साथ शेयर करता हूँ हमारी क्या डिस्कशन हुई। वहाँ पे आयुष बताते हैं मेरे को, आयुष कहते हैं कि भाई India में आज के टाइम पे क्या करा जा रहा है, मोटे मोटे तौर पे इनकम टैक्स के बारे में बात करेंगे तो ये रेट अप्लाई करा जाता है, एंड जीएसटी भी लगा रही होती है सरकार, कस्टम्स ड्यूटी कलेक्ट कर रही होती है क्या करने के टाइम पे, इंपोर्ट करने के टाइम पे। तो अलग अलग टाइप के टैक्सेस हैं जो कि India में लगाए जाते हैं। मैं एक तरीका बताता हूँ जो अगर आपने अप्लाई करा ना तो जितने भी लोग हैं जो कि India के हैं, बढ़िया दिमागदार लोग हैं, अच्छी इनकम कमा रहे हैं, कहाँ बैठ के, यूएस में बैठे हुए हैं, कनाडा में बैठे हुए हैं वगैरह वगैरह, ये सारे के सारे ना कल ही India लौट के आ जाएंगे अगर आपने ये वाला काम करा तो। मैंने कहा बताइए ऐसा क्या काम है जो कि आप करने के लिए कह रहे हैं, जो कि अगर हुआ तो बाहर के लोग India आ जाएंगे, India के लोग India को छोड़ के नहीं जाएंगे। तो यहाँ पे आयुष कहते हैं आपको क्या करना है, जितने भी टैक्सेस है ना कल ही ख़त्म कर दो। इनकम टैक्स है ख़त्म करो, जीएसटी है ख़त्म करो, कस्टम्स ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी वगैरह वगैरह सब कुछ ख़त्म करो। और ये ख़त्म करके होगा क्या, लोगों को दिखेगा कि बाहर अगर हम इनकम कमा रहे होंगे यहाँ पे, यहाँ पे वगैरह वगैरह, तो क्या करना पड़ रहा है, कोई ना कोई रेट है, वो रेट पे इनकम पे टैक्सेस देने पड़ रहे हैं, जीएसटी वगैरह वगैरह वो देना पड़ रहा है, India में कुछ भी नहीं पे करना होगा। तो ये क्या करेंगे, कूद के यहाँ आ जाएंगे और जो भी यहाँ पे हैं वो बाहर जाने के बारे में नहीं सोचेंगे। क्या ये सही है? नहीं, ये सही अप्रोच नहीं है। सोच के लगता है कि बहुत ही बढ़िया तरीका है, इतने सारे लोग हैं बाहर इनकम कमा रहे हैं, हज़ारों लाखों करोड़ों कमा रहे हैं, वो India में आ जाएंगे। तो ये India में आके अगर कमाने लगेंगे, जीडीपी यहाँ पे कहीं ना कहीं इंक्रीमेंट होगा अमाउंट, और क्योंकि इंक्रीमेंट यहाँ पे देखने को मिलेगा तो India को टैक्सेस की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं, यहाँ पे वैसे ही बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। कहीं ना कहीं ना सोच के प्लॉजिबल लगता है कि हाँ आर्ग्यूमेंट में दम है, जो दम है कोई नहीं मना कर रहा, आर्ग्यूमेंट में थोड़ा बहुत दम है, लेकिन क्या ये आर्ग्यूमेंट पूरी की पूरी तरीके से सही है? नहीं है। क्यों? समझिए, करिए डिस्कशन मेरे साथ। ये क्यों सही नहीं है मैं बताता हूँ। India जो भी लोग छोड़ के जा रहे होते हैं, अगर इनके दिमाग में यही होता ना दैट India में क्या है, टैक्सेस जो भी होते हैं बहुत हाई हैं, हम बाहर जाना चाहते हैं क्या करने के लिए, ये बचाने के लिए, और कोई दिक्कतें नहीं है, यही दिक्कत आ रही है। तो ये कहाँ पे जा रहे होते हैं, ये ऐसी जगह पे जा रहे होते हैं जहाँ पे टैक्सेस होते ही नहीं है। दुबई के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे इनकम टैक्स नहीं होता होगा, लेकिन वैट यहाँ पे भी होता है, ये होता है, ये नहीं होता। यूएस के बारे में बात करेंगे, कनाडा के बारे में बात करेंगे, बहुत इंडियंस होते हैं जो कि यहाँ पे जा रहे होते हैं। कि यहाँ पे टैक्सेस नहीं है? नहीं है, और उतनी ही हैं जो कि India में लगाए जा रहे होते हैं। पर लोग फिर भी यहाँ पे क्यों जा रहे होते हैं, यहाँ पे जा रहे होते हैं, यहाँ पे जा रहे होते हैं, क्यों जा रहे होते हैं? समझने की कोशिश करिए। लोग यहाँ पे जा रहे होते हैं क्यों? क्योंकि वहाँ पे पर कैपिटा इनकम बहुत ज़्यादा है। कंपेयर करेंगे ना India के हिसाब से, तो वहाँ पे पर कैपिटा इनकम बहुत ही ज़्यादा आ रही होती है। किसी की कोई भी डिग्री है और वो डिग्री India में उसको क्या इनकम फेच कर रही है, ये इनकम वो कमा पा रहा है India में क्या करके, कोई ना कोई जॉब है वो करके। तो वही डिग्री के साथ वो यहाँ पे, यहाँ पे क्या अमाउंट कमा पाएगा, तीन गुना, चार गुना, पाँच गुना कमा पाएगा। और ये लोगों को कहीं ना कहीं अट्रैक्ट कर रहा होता है, India में क्या करेंगे, ये कमा रहे होंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे ये अमाउंट कमा रहे होंगे, तो वहाँ चलो। लोग एक चीज़ को चेक करना भूल जाते हैं, परचेज पावर पैरिटी।
<laughs> कि भाई वहाँ पे चीज़ें भी महंगी हैं, तो ये देख के आपको लग रहा होगा चार गुना कमा रहे होंगे, सेविंग्स जो होती हैं चार गुना होंगी। नहीं, चार गुना नहीं होंगी। क्यों? वहाँ पे खर्चे आपके जो भी होते हैं वो भी ज़्यादा होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा ज़्यादा नहीं कमा रहे होंगे, कमा रहे होंगे, लेकिन जितना यहाँ पे देख के लग रहा है ना कि ट्वेंटी की जगह एटी लाख कमा रहा होगा, उतना बढ़िया ये नहीं होता। पर लोगों के दिमाग में क्या अकेले यही होता है कि इनकम बढ़ेगी? नहीं, इनकम बढ़ेगी ये एक रीज़न होता है। किसी के दिमाग के अंदर क्या है कि भाई India में पॉल्यूशन बहुत है, तो मेरे और मेरी फैमिली के लिए सही नहीं है, मुझे क्या करना है, मुझे कहीं और जाना है। किसी के दिमाग के अंदर क्या है, India में इंफ्रा बहुत बढ़िया नहीं है। India की रोड्स को चेक करिए, बिल्डिंग्स को चेक करिए, हमारे टूरिज्म के सेक्टर को चेक करिए, साफ़ सफाई नहीं है, गंदी बनी हुई हैं चीज़ें, पुरानी बिल्डिंग्स हैं वगैरह वगैरह, अलग अलग दिक्कतें। तो मैं क्या करना चाह रहा हूँ, मैं तो यहाँ पे जाऊँगा, यहाँ पे जाऊँगा। ये भी रीज़न होता है कुछ लोगों का। कुछ लोगों को पॉलिटिकल एनवायरनमेंट India का बढ़िया नहीं लगता। वो कहते हैं India में रह के अगर हम काम कर रहे हैं तो हम कोई ना कोई काम है करना चाहते हैं, लेकिन कर ही नहीं पा रहे। क्यों? क्योंकि India की पॉलिटिक्स क्या कर रही है, यहाँ पे वाला काम करना अलाउ नहीं कर रही। कोई है जिनका मेन काम क्या है, ड्रीम है उनका कि वो क्या करेंगे, कार मॉडिफिकेशन का काम India में करना चाहते हैं, कर पाएंगे क्या? नहीं। छोटी छोटी चीज़ें जैसे कि गाड़ी का पेंट चेंज करना, वो भी India में इलीगल है, तो वो India में रह पाएंगे क्या? नहीं। उनको कहाँ जाना होगा, बाहर कोई ना कोई कंट्री में जाना होगा जहाँ पे लॉज क्या कर रहे होंगे, सपोर्ट कर रहे होंगे वाला काम करना, तो उनको वहाँ जाना ही पड़ेगा। India में टैक्सेस अगर ज़ीरो भी हो जाते हैं तो भी वो India आएंगे क्या? नहीं आएंगे, आ ही नहीं पाएंगे। क्यों? जो भी काम करना है इनकम कमाने के लिए वो बाहर ही कर पाएंगे, India अलाउ कर ही नहीं रहा। ऐसे बहुत सारे काम हो सकते हैं जो कि India में नहीं हो रहे। क्यों? Indian Government अलाउ नहीं करती है और ये बाहर हो सकते हैं, बहुत सारे काम होते हैं। तो खैर, बाहर जाने के रीज़न अगेन हज़ारों हैं, India में रुकने के रीज़न भी हज़ारों हैं। अभी डिपेंड करेगा इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल कि उनको बाहर जाना ज़्यादा बेटर लग रहा है या India में रहना ज़्यादा बेटर लग रहा है। मुझे India में रहना ही बेटर लगता है, इसलिए मैं कभी भी ये सोचता भी नहीं हूँ कि मुझे बाहर जाना चाहिए। लेकिन जिनको जाना चाहिए, जो जाते हैं, उनके दिमाग में अलग थॉट प्रोसेस होता है और वो उसके तहत क्या कर रहे होते हैं, बाहर जा रहे होते हैं। Now for us to be able to say that अगर आपने टैक्सेस जो भी होते हैं वो ज़ीरो करें तो क्या होगा, सारे के सारे India लौट के आ जाएंगे एंड India से कोई भी नहीं जाएगा। ये गलत है। क्यों? क्योंकि अकेले ये India में जो भी लगाए जाते हैं ये अकेला रीज़न नहीं है, कॉन्ट्रीब्यूटिंग फैक्टर हो सकते हैं कि India में टैक्सेस जो हैं ये भी हाई हैं, तो क्या करिए, छोड़ के जाइए कहीं ना कहीं और कोई और कंट्री में जाइए। तो ये कॉन्ट्रीब्यूटिंग फैक्टर हो सकते हैं जो कि क्या कर रहे हैं, कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं टुवर्ड्स टेकिंग this decision कि आपको क्या करना है, India में नहीं रहना। लेकिन क्या ये सोल फैक्टर होते हैं? नहीं, मोस्टली ये नहीं होते हैं सोल फैक्टर। तो वही हमारी डिस्कशन हुई थी, मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं कि क्या हमारी डिस्कशन हुई थी। अच्छा, एक और चीज़ है, India में मुझे कहीं ना कहीं लगता है अभी क्योंकि हम क्या हैं, डेवलपिंग इकोनॉमी है, तो यहाँ पे रिक्वायर्ड है दैट सरकार क्या करे, टैक्स जो भी होती है कलेक्ट करे। क्यों? इनके पास क्या होना चाहिए, फंड्स होने चाहिए ताकि ये क्या करें, India के इंफ्रा में ये लगाएं और ये लगा के क्या करें, देश की तरक्की करें। लेकिन इक्वली इंपॉर्टेंट क्या है, जो भी कलेक्ट कर रहे हो ना, ये कलेक्ट करके क्या करिए, आगे जाके लगाइए, लोगों के फ़ायदे के लिए यहाँ पे यूज़ करिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कलेक्ट करके तुम ही खा जाओगे तो यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा। तो क्या ये लॉज आपके सिंप्लीफाई होने चाहिए? हाँ। क्या टैक्सेस जो भी होते हैं कम होने चाहिए? हाँ। लेकिन ये बोल देना कि कल को जाके अगर आपने टैक्सेस ज़ीरो करे तो सारे के सारे लोग दौड़े दौड़े India आ जाएंगे, India को कोई भी छोड़ के नहीं जाएगा, ये थोड़ा गलत है, वो मैंने बताया था। खैर, डिस्कशन को आगे बढ़ाइए एंड रूल नंबर थ्री टू इसके बारे में बात करिए, जहाँ क्या करा गया है, एम्प्लॉयर ने कोई ना कोई मोटर कार ये दी है, किन को दी है, एम्प्लॉय को दी है। अब एम्प्लॉय के हाथों में क्या क्या अमाउंट है जो कि इनकी इनकम ऐड होगा, कहाँ बताया गया है, यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, हम seventeen two three read with rule number three two ये पढ़ेंगे यहाँ पे डिटेल में, और मैं बताऊंगा यहाँ पे क्या होता है क्या नहीं होता है एंड प्लानिंग कैसे करी जाती है। पढ़िए।